आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है शिवनीता टीवी के इस वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूँ Taksim OF टैबलेट के बारे में इस वीडियो में मैं आपको Taksim OF टैबलेट के बारे में वो सब कुछ बताऊंगा जो आपको जानना जरूरी है शुरुआत करते हैं वीडियो की Taksim OF टैबलेट के परिचे से इनके छोटे से इंटोड़क्शन से अगर मैं बात करूँ Taksim OF टैबलेट के कमपनी के बारे में तो ये एलकेम कमपनी की दवा है और एलकेम का इंडियन मार्केट में टॉप फाइब में रैंक आता है ये अच्छी कमपनी की दवा है इनके मालिक मिस्टर संपदा सिंग है जो बिहार बेच थे उन्होंने काती मेहनत की इस कमपनी को जीरो से उपर पहुंचाया उसों आपको स्टरल भासा में आसान तरीके से बताऊं तो ये एक प्रकार की एंटी बायोटिक दवा होती है मतलब अगर हमारे शरीर में किसी भी प्रकार का कोई भी बैटीरियल इंफेक्शन है तो उसको ट्रीट करने के लिए उपर्टस इस दवा को स्टर्स्काइब कर देते हैं उदाहरण के तौर पर अगर आपका कहीं चोट लग गया वहां पर घाव बन गया उस घाव को सुखवाना है इसका इस्सका माल हो सकता है अगर किसी विक्ति के फेफडे में इंफेक्शन हो गया है नीमूनिया है वहाँ भी इसका काम आजता है अगर किसी वेक्ट ने दात उखरवाया वहाँ का घाव भरना है मतलब बैक्टियर इंफेक्शन अगर हो गया है तो उसको ठीक करने के लिए और या फिर उसको प्रिवेंट करने के लिए डॉक्टर्स इस दवा का इस्कमाल कर देते हैं अब आज समझते हैं कि आखिट टैक्शिम ओयफ जो टैबलेट है कि किस तरीके से काम करती है इसका मोड आफ एक्शन क्या होता है दोस्तो टैक्शिम ओयफ टैबलेट में दो दवाईया होती है पहला होता है सिफाइक्शिम और दूसरा होता है ओफ लॉक्सासिम सिफाइक्शिम एक प्रकार का सिफेलो उस फोरिंग ग्रूप के थर जन से दवा होती है और साथी साथ आपका जो O-Flaxacin होता है ये इसके साथ सहयोगी काम करता है अब ये कैसे काम करता है आई इसको समझ लेते हैं से-Flaxacin जो होता है वो बैक्टीरिया के Cell-Wall Synthesis को इनिविट करता है अगर और आसान तरीके से समझाओं तो जो बैक्टीरिया होता है उसका जो बाहरी ले रहता है उसको जाकर कि ये पंचर कर देता है जिससे बैक्टीरिया पड़ जाता है ब्रश कर जाता है और आगे डेवलप नहीं कर पाता है और ये O-Flaxacin बैक्टीरिया के DNA को रैप्चर करता है और आपको आसान भाषा में बताओं तो ये बैक्टीरिया के प्रजडन को रोग देता है जिससे क्या होता है कि बैक्टीरिया और फदर डेवलप नहीं कर पाते हैं और पेशिन को सिंप्टोमाइटिक रिलीफ में जाता है तो इस तरीके से taxim OF tablet काम करती है बात करूं इसके side effects के बारे में इसका जो main side effects होगता है वो ये होता है कि इसको खाने के बार हो दोता कि patient का हलकालका सा गला सुखे कॉंस्ट्री पेशेंट रनकी कब्स की सिकायत हो कुछ-कुछ patient को नाजिया या फिर vomiting की सिकायत हो सकती है इससे अरह बहुत कुछ खास इसमें दिखता नहीं है अगर बात करूं इसके MRP के बारे में तो ये आपको market में लभा लभा 14-15 रुपे की एक debit मिल जाती है तो ये तो था taxim OF के बारे में उस सब कुछ जो आपको बदाना जरूरी था आज की वीडियो में कर दो को बारे में जो आपको जो आपको बारे में जो आपको